नमस्कार दोस्तों, मैं प्रिंस कुमार स्वागत करता हूं आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम प्रयोजनमूलक हिंदी के अर्थ, स्वरूप और विशेषताओं को समझने का प्रयास करेंगे। तो आइए दोस्तों, अपने विषय की शुरुआत करते हैं। दोस्तों, भाषा संप्रेषण का सबसे सशक्त माध्यम है, लेकिन जब यही भाषा मानवीय आवश्यकताओं की पूर्ति में अधिक से अधिक सक्रिय होती है तो स्वाभाविक रूप से उसके प्रयोग के क्षेत्र का भी विस्तार होता चला जाता है। जैसे जैसे किसी भाषा के स्वरूप का विस्तार होता है, वैसे वैसे उसकी जिम्मेदारियां भी बढ़ जाती हैं और यह अपेक्षा की जाती है कि वह मनुष्य की आवश्यकताओं की पूर्ति सही ढंग से कर सके। समय के साथ साथ भाषा भी रोजी रोटी का माध्यम बनने में विशिष्ट भूमिका निभा रही है। भाषा की यही भूमिका उसे एक नया रूप देती है, जिसे हम प्रयोजनमूलक भाषा कहते हैं। दोस्तों, प्रयोजनमूलक शब्द प्रयोजन से बना है, जिसका अर्थ होता है उद्देश्य, अर्थात ऐसी भाषा जो अपने उद्देश्यों की पूर्ति करने व कराने में सक्षम हो, प्रयोजनमूलक भाषा कहलाती है। दोस्तों, प्रयोजनमूलक भाषा अंग्रेजी के फंक्शनल लैंग्वेज का हिंदी अनुवाद है। दिन प्रतिदिन के व्यवहार में लाई जाने के कारण इसे व्यवहारिक भाषा भी कहा जाता है। दोस्तों, यह तो बात हुई प्रयोजनमूलक भाषा एवं व्यवहारिक भाषा की, लेकिन जब हम भाषा के रूप में हिंदी को स्थान देते हैं तो हम इसे प्रयोजनमूलक हिंदी और व्यवहारिक हिंदी के रूप में जानते हैं। अर्थात ऐसी हिंदी भाषा जो किसी विशेष उद्देश्य के साथ मानवों की जीवन की आवश्यकताओं की पूर्ति करे, प्रयोजनमूलक हिंदी है। दोस्तों, अब विषय को आगे बढ़ाते हुए बात करते हैं प्रयोजनमूलक हिंदी की विशेषताओं की। तो इसे एक एक कर समझने का प्रयास करते हैं। तो प्रयोजनमूलक हिंदी की पहली विशेषता है कि प्रयोजनमूलक हिंदी की शब्दावली सामान्य हिंदी की शब्दावली से अलग और विशेष होती है। दूसरी विशेषता है कि इसका प्रचलन प्रशासन, व्यापार, व्यवसाय, शिक्षा, विज्ञान आदि के क्षेत्र तक ही सीमित रहता है, यहीं तक वह बंधा रहता है। तीसरी विशेषता है कि इसमें जो बोला जाता है वही लिखा भी जाता है, यानी इसके लिखित और वाचिक रूप में शत प्रतिशत समानता होती है। चौथा अंतर है कि इसमें भावनाओं के लिए कोई स्थान नहीं है, बल्कि इसमें विचार की प्रधानता रहती है।
पांचवी विशेषता है कि प्रयोजनमूलक हिंदी भाषा के सभी मानक रूपों को अपने अंदर समेटे रहती है। छठी विशेषता है कि प्रयोजनमूलक हिंदी की वाक्य रचना अपने आप में विशिष्ट होती है। सातवीं विशेषता है कि प्रयोजनमूलक हिंदी के शब्द एकार्थक और निश्चित अर्थ देने वाले होते हैं। आठवीं विशेषता है कि प्रयोजनमूलक हिंदी को विशेष प्रयास द्वारा सीखा जाता है, अतः यह एक अर्जित भाषा है। नवी विशेषता है कि प्रयोजनमूलक हिंदी भाषा साध्य नहीं है, बल्कि साधन है, यानी यह भाषा लक्ष्य नहीं है, बल्कि लक्ष्य प्राप्ति करने में सहायक मात्र है। दसवीं और अंतिम विशेषता है कि प्रयोजनमूलक हिंदी का संबंध जीविकोपार्जन से है। तो दोस्तों, इस प्रकार आज के इस वीडियो में हमने प्रयोजनमूलक हिंदी के अर्थ, स्वरूप और विशेषताओं को जाना। इस प्रकार से हमारा आज का यह विषय यहीं समाप्त होता है। आपको यह विषय कैसा लगा कृपया कमेंट में अवश्य बताएं। तो फिर शीघ्र ही मिलते हैं एक नए विषय के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।